वेलकम टू माई चानल आज हम बात करने होले बंदन बैंक शेर के बारे में बंदन बैंक अभी बैंक के बारे में क्या बताना कि बैंक करती क्या है क्या नहीं करती उसका वेबसाइट क्या है तो यह ज़्यादा बताने से कोई मतलब नहीं क्योंकि बैंक बोला तो सबको पता ह कि bank क्या करती है तो इसलिए उस में हम ज्यादा time waste ना करेंगे खाली इतना देख लेंगे कि यह कहां से best है इसका headquarter कहां पर है कितने branches से कितना क्या है तो यहां पर यह सब दिखाया हुआ है ठीक है कहां से belong करती है bank ठीक है इसका headquarter Kolkata में है West Bengal में जो आता है और और बंदन बैंक प्रेजेंट इन थाटिफॉर ओड़ ऑट अवेलेबल है राज्यों में अवेलेबल है इसके सिए ओ कोन है और इसका यहां पे चेररपरसन कोने ठीके फाउंडर कोन है ठीक है CEO और founder एक ही है तो और ये कब फाउंड हुई है कब ये company आई है तो 2001 में ये बंदन bank आई हुई है ठीक है और यहां पर इसका जो Google पर बताया जा रहा है तो हम देख लो जो प्राइज बता रहा है यह फ्राइडे का प्राइज है फ्राइडे के दिन ही इसमें मैंने प्रॉफिट बुकिंग की है यहां पर 21 परसेंट तक प्रॉफिट बुकिंग की है तो उसके लिए मुझे चार महीने होल्ड करने पड़े बट यह एक महीने के अंदर ही भागा है 259 से लगबख 431 एक साल के अंदर आ चुका है और यहां पर यह company के अंदर यह bank के अंदर 6 strength है 5 weaknesses से 4 opportunity है 3 threat है जब से जो highlight पर बता रहा है उपर सबसे टॉप पर जो बता रहा है उसका strength देख लो 6 में से उपर का strength है net profit growth हो रहा है net profit increasing profit margin भी बढ़ रहा है quarter on quarter और weaknesses में सबसे टॉप पर बता रहा है पाच में से एक जो उपर बता रहा है तो उसमें inefficient use of asset generate profit to generate profit मतलब यहां पर क्या बता रहे हो प्रॉपर यूज नहीं हो रहा है जो asset है जो asset इनका क्या रहेगा cash रहेगा जो public का जो हम deposit करते हैं तो उसका proper use नहीं हो रहा है मतलब वो दे नहीं रहे loan या यह इसा नहीं दे रहा है जो उनको profit generate करने के लिए है यूज हो सकता है तो उसका proper use नहीं हो रहा है वो एक highlight यह weaknesses बता रहे है opportunity क्या बता रहे है चार opportunities बता रहे देख लो positive breakout second resistance हां तो R2 जो है उसमें breakout आया है जो यह चार्ट वाइस बताते ही है ठीक है रेजिस्टन तोड़ा अभी और दोड़ेगा यह होता है यह चार्ट वाइस यह ट्रेडर के लिए यह opportunity है ठीक है और ठेट क्या बता रहा है recent broker downgrade in repo और target price रिको और target price ठीक है recommendation और target price में इन्होंने जो recent broker कुछ है उन्होंने downgrade किया है इनको target price इसका target price कम कर दिये कि इसका target अभी यह अच्यूद नहीं हो सकता यह एक थ्रेड बताया है हुआ है तो और दूसरा इसका market capital देख लो bank है तो bank का market capital बहुत ज्यादा ही होता है तो पच्पन करोड पच्पन करोड 698 ठीक है तो 55 करोड 698 करोड इसका market capital है अभी तक तो यह dividend किसी को दे नहीं रही है ठीक है डिवीडन तो दे नहीं रही है और यहाँ पर देख लो यह company यह bank का जो लो है एक बार इसका आपको वेबसाइट भी दिखाई देखाई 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 दे क्योंकि website में भी कुछ ना कुछ खासियत होती है तो इसका website एक बार देख लेते हम तो उससे कुछ आपको और भी यह bank के बारे में information मिले तो अच्छा लगेगा तो कि क्योंकि कुछ ना कुछ तो bank में खासियत होनी चाहिए अभी यहां पर बंदन बैंक का homepage पर हम आ रहे है देख लो क्या यहां पर बता रहा है यह थोड़ा बहुत bank के बारे में देख लेते हैं यहां पर customers कितने बता रहा है इसके plans वगरा देख लेते हैं ठीक है इसलिए मैंने यह आपके लिए open करके रखा है कि कुछ खास है क्या यह तो bank है bank है कि यह कितना percent rate of interest पर देता है loan या इसका saving interest क्या है यह सारा information अगर अपने को यहां पर highlight में दिखाता है तो इसका मतलब bank फिर अच्छा ही है बाकि इसमें कुछ ऐसा दिखाता नहीं है तो मतलब सोच लो normally है सब कुछ ठीक है तो यहां पर देख लो कोई यहां पर first page पर कुछ information दी नहीं है कुछ highlighted नहीं है तो it means normal ही है सब कुछ तो यहां पर कोई ज्यादा benefit वाला चीज तो यहां पर नहीं दिखाई दे रहा है ठीक है यहां saving account भी open करते है यह loan से यहां पर saving account देखते हम तो saving account के लिए भी हाँ चलो यहां पर दिखा रहा है saving account पर 6% interest rate यह हो गया highlighted सबसे अच्छा हो गया unlimited cash transaction इतने भी cash transaction कर सकते हो बट इनके monthly average balance का कुछ minimum रखने का criteria भी होता है 5000 से भी start है low maintenance में 5000 मंतली रख सकते हो तो यह सब भी देखना पड़ता है कि हाँ यह bank का कुछ scope है क्या तो 6 टक्का बाकि 3-3,5 टक्का दे रही है bank तो यह 6 टक्का दे रही है पर यहां पर इन्होंने first page पर यह सारी चीज़े नहीं बताईए ठीक है? तो यह भी दिखा देते कोई कोई बहुत सारे bank first page पर दिखा देते कि इनका saving interest सबसे high है करके ठीक है तो यह धुणना पड़ रहा है तो यह हमने देख लिया ठीक है और यह bank के बारे में हो गया अभी हम इसका जो देख रहे ते वह continue करते मनी कंट्रोल पर हम जो continue में थे वो चीज़ हम यहां पर continue करेंगे यहां पर share के बारे में ठीक है तो मतलब आपके लिए यह idea आ गया कि हां bank में यह भी चीज़ खासी होते हैं तो यहां पर बाखी सब देख लिए हमने अभी चार्ट देख लेते यहां पर देख लो चार्ट कैसा दिख रहा है करेंगे यहां पर जो 25 अगस्ट को जो लो था 25 अगस्ट का जो लो यहां पर लो बता रहा है 259 259 का लो से देख लो यह हाई कितना मारा है 348 का ठीक है तो कितना तगड़ा इसमें इंक्रीज आया है प्राइज में ग्रोथ कितना आया है ठीक है शेर कितना बड़ा है तो यह टाइप का होता है एक कॉंसेप्ट तो मैंने भी चार महीने पहले जो लिया था तो चार महीने मतलो जून के आसपास जो लिया था मैंने इसमें इंट्री की थी ठीक है यहां पर कुछ शेर को गिरते हुए देखा था यहां से यह गिरा हुआ जो दिखा तो मुझे लगा यह बहुत अभी यहा अभी बैंक है तो बैंकिंग तो हमेशा दबा वाई सेकक्टर हैं बैंक में ज्यादा ग्रोथ आता नहीं है तो बैंक का इनप्शा âuक फिर के देद रहता है कि वे रहते हं कि लोगों को लोन 11, इस द हैं ब्ट लोग चुका नहीं रहें तो एक यह सबसे बड़ा इसु रहत रहे आता हैं टो banking सेक्टर हमेशा से डबा वह रहता है बहुत कम इसा ह। जत यह बारे में भी बैंक बारे में अभी देख लेंगे देखो वहां से फिर यह इतना बड़ा फिर वहां से फिर डाउन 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 आया तभी मैं 시청 इसमें बन्दन बैंक में बाइंग, बाई कर लो, लिकमेंडेशन टेलिक्राम चैनल पर देते जा रहा था। उसमें एक बार डिवीडन भी दे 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 है। देखो एक रुपय का डिवीडन दे चुकी है तो लगबग एक रुपय दिये एक शेर के पीछे तो जितने शेर रहेंगे उतना प्रॉफिट सो शेर लेके बेटो सो रुपय तो इसी हो गया ठीक है तो यहां पर फिर इससे यहां तक तो जब जब यह गिर रहा था ना तब त कर लो यहां पर बाइक यहां तक बाइक करते गया उसके बाद इसने मेरे को दे दिया बेसिक किस टका दे दिया मेरे को जो यहां पर कुछ बाइक किया था यहां से बाइक यहां तक बाइक किया तो थोड़ा बड़ा तो मैं कभी भी ओल्वेस मेरे प्राइस के नीचे ही बा से बढ़ा और इस पर मैंने सेल कर दिया तो यह था चाइट वाइज जो मैंने आपको बताया तो यह साल बर में कुछ ज्यादा बढ़ा नहीं है लगबख सोच लो 60-70 टका तो बढ़ चुका है ठीक है डबल तो हुआ नहीं पैसे किसी के क्योंकि यहाँ पे एक साल का अगर देखा जाए एक साल में कैसा ग्राफ है यहाँ पे यह है इसका टॉप यहाँ पे टॉप है तो और यह अभी बैंक यह रेंज में है तो नीचे ही है और उसको टॉप उपर लाना है 400 का जो प्राइज है 400, 4500 वो उसका रियल प्राइज है अभी भी यह प्राइस से पीछे ही ही नीचे है ठीक है तो और इसका बाकिया हम देख लेते हैं मैं पर्फोर्मानस देखे लो टो मतलब एक ृप में साड़े उनीस टका तो बढ़ चुका है तो पर्फोर्मार्स मैंने वों दिया एक महीनी के अंदर ही बढ़ाया यह लेकिन मेरा होल्डिंग बहुत पीछे से हैं तो हम hold करके रखते हैं बट जहां अपने को मिले जहां उसका increase हो वहाँ पे अपना profit निकल रहा है तो ही निकलो बट मुझे तो 20 टका चाहिए रहता है बट वो time पे नहीं मिला यहाँ पे अभी जाके तो इतना time hold करने के बाद यह अभी जो growth आया उसमें मैं निकल चुका हो ठ इतना time hold किया उसके बाद मैंने उसमें हाँ तो इसमें मजा क्या रहता है ना कि हमको और quantities खरीदने के लिए time मिला बहुत लो बहुत जितने share और quantities ही हमारा profitability बढ़ाता है percentage चाहे same low but quantities कितनी खरीदनी है वो matter करता है तो यह होता है swing trader का benefit चलो यार मैंने 4 मैंने hold किया उतने share उतने share नहीं लिए मैंने लेते गया मैं buy recommendation 25 अगत जो low था तब तक मैं लोगों को बोलते गया कि buy करो buy करो और मैं कुछ भी buy कर रहा था तब तब लोगों ने लिया तो उनका benefit जरूर हुआ रहेगा उनको 25 से 30 टका मिला रहेगा क्योंकि जो low पे buy करता है उसको 25 टका तो मि मिला ही रहेगा जिसने लोगों पे buy किया और जो high पे थे उनको 20 से 21 टका 22 टका तो मिला ही रहेगा ठीक है क्योंकि average भी price होता है जो average price कम करना most of लोगों को नहीं जमता है ठीक है तो यहां पे 21 टका तो एक महीने में जो growth हुआ है वो हुआ बट जो low से अभी देखो यह ति हुआ है बट तीन मेने में 10 टक हुआ है बट मैंने कितना ले लिया मैंने ज्यादा ले लिया ना क्योंकि मैं बाई करते जा रहा था नीचे डाउन पे भी तो एक्स्ट्रा 10 टका या 11 टक मैंने बाई करके लिया क्योंकि मेरा price और डाउन चला गया average price और यहां पे year till date देख में जिसने लिया अचले एक साल में थोड़ा profit में 8 टक कहIT प्रोफिट में तो यह भी होता है कि कब बाई करना चीए कब sell करना चीए 3 साल से जो होल्ड करके बेटा है बिचारा 26 सत्य चका डाउन में है तो यह भी होता है तो यह सब भी देखना पड़ता है कि कब बाई करना चाहिए कब शेल करना चाहिए और हमेशा जो ट्रेडर रहते स्विंग ट्रेडर जिसे कहा जाता है वही profitable रहते क्योंकि वह every down में खरिदते जाते और उनका price जो रहता है वो नीचे आते रहता है और उस वज़े से जब ये प्राइज उपर जाता है तो उनमें वो प्रॉफिट बुक कर लेते जैसे मैंने किया है तो ये होट स्टॉक में इसका नाम दिया था ये 8 अक्टोबर का न्यूज है ठीक है कि इसको बाइ करो करके ये रिकमेंडेशन यहाँ पर न्यूज में बता रहे है तो यहाँ पर ब्रोकर भी बोल रहा है एमके ग्लोबल भी बता रहा है 390 का टार्गेट दे रहे है 309 का जब प्राइस था तब उन्होंने बताया था और ये 16 जुले का उनका रिकमेंडेशन है तो अल्रेडी मैं उनसे पहले ही ले चुका हो जुन में ही ले चुका हो मुझे अल्रेडी प्राइस अच्छा लगा तो मैं किसी का रिकमेंडेशन देखते बैठता नहीं हूँ मुझे price अच्छा लगा मैं मेरे हिसाप से चलता हूँ ठीक है तो ये private bank है देखो यहाँ पर private bank बता रहा है तो ये भी confirm होना अच्छी कुन सी bank है ठीक है और यहाँ पर अभी 345 है ना तो 390 तक जाएगा ये इसका कहले नहीं आ है तो ये कब तक जाएगा ठीक है में तो निकल गया हो ठीक है हो सकता है 45 रुपीज और बढ़ भी सकते हैं बढ़े गई बैंक है शेर है बढ़े गई डाउन नहीं आएगा बढ़ हमको कब खरीदने यह इंपोर्टन होता है उसका बाकि सब चीजे प्रॉफिटेबिलिटी पे उसके फाइनेंशल पे व बोल रहे हैं ठीक है और यहां पर जो इंसाइडर डिल्स हुई है उसके बारे में भी बताया हुआ है बाद में यह इंसाइडर ट्रांजेक्शन ही यह ब्लॉक डिल्स है बड़े बड़े डिल्स है और यह इंसाइडर ट्रांजेक्शन से अंदर जो प्रमोटर से ने डिजि financials पर देख लो इसका revenue बहुत अच्छे financial बंदन बैंक अभी तो मैं हर किसी को बोलूगा बंदन बैंक बहुत अच्छा है ठीक है अभी और revenue भी देख लो अभी 2021 भी बाकी है profit profitability भी बहुत अच्छा है graph देखके ही company में invest करना चीए यह सारी चीज़े देख अगर हम किसी company में job भी करते company profitable है तो हमारा भी बहुत तगड़ा salary बढ़ता है अगर company का profitability ही खराब है तो salary क्या बढ़ना क्या सोचो तुमको जो salary मिल रहा है वो भी मिलेगा नहीं मिलेगा एक महिना दो महिना तो company का performance उस आगे जाके उनका भविष्य उनके साथ काम करने वाले का भविष्य बनता है ठीक है तो यह तो अच्छा ही है कि बंदन भैंक बहुत अच्छा है बैंकों में ठीक है आगे के लिए यह हजारो दो हजार तीन हजार के price तक भी जा सकता है यह company में इसके profitability से दीख रहा है ठीक 9.99 मतलब 40 टका तो promoter ने यह hold करके रखा है FYS ने सबसे ज़्यादा लिया है देखो foreign के लोगों को पता चल गया है कि बंदन बैंक बहुत अच्छा है इसमें invest करो HDFC बन सकता है यह next यह foreign के लोगों को पता चला तो foreigner लोग Indian company में पैसा लगा रहे तो कितना सो समझ के लगा यह है और 531 मतलब सबसे ज़्यादा 531 तो companyya है foreign की जो invest करके रखा है FIA FPA ठीक है यह और यह जून का data है यह भी जून का है और mutual fund ने भी 21 mutual fund ने इसमें invest करके scheme ने यहां पर mutual fund scheme लिखा है मतलब 21 mutual fund की scheme अलग-अलग scheme उसने इसमें पैसे डालके रखे हुए है ठीक है तो और यहां पर public का देखलो public के पास 22 तक का है holding shares है public के पास D.I.S को बहुत कम मिले D.I.S क्या होते है बड़े-बड़े Indian investors रहते हैं बड़े जो इंस्टिचुशनल इन्सेटर, domestic institutional इन्सेटर जो होते हैं और DIs है, तो DIs के पास बहुत कम हैं और FIs के पास बहुत ज्यादा हैं और प्रोमोटर और पब्लिक के पास ज्यादा हैं तो सोच लो मुझे तो company बहुत अच्छे लगी, bank बहुत अच्छा लगा बंदन बैंक, मैंने वो चीज पहले अल्ड़ेडी देख चुखा था, तब भी मैंने इसमें इंट्री की थी और बैंक है, बैंक में NPA का एक थोड़ा इश्यू होता है कि लोग लोन नहीं चुकाती इस वज़े से बैंकों का ज्यादा और बड़े लोग जो बड़ी-बड़ी कंपनिय है वो ही बैंकों को डुबाती है छोटे लोग इमांदारी से दे देते पैसे, लोन लियाए तो चुका देते हैं, ठीक है, बड़े लोग जो loss करतेना उस वज़े से कंपनिया डुब जाती यह तो थोड़ा बहुत ये company सोस समझ के चल रही है यहाँ पे जो inefficient जो asset का use बता रहा है कि नहीं कर रही है तो ये सोस समझ के ही लोगों को loan दे रही है हर किसी को देखे ना डूब नहीं जाना इनको ठीक है तो bank बहुत अच्छी है मैं तो recommend करूँगा मैं खुद भी इसमें फिर नीचे आता है फिर लेते रहूँगा देखो कोई भी bank में अगर तुम यहाँ पे पैसे लगा के रखते है छे टक्का मिलता है ना यहाँ पे मुझे चार महीने होल्ड करने पड़े चलो एक महीने में बड़ा बट चार महीने होल्ड करने के बाद बट profitability quantities बड़ी मेरी और profitability बड़ी इसके वज़े से मैंने 21 टक्का 21% ठीक है 21% इसमें profit ले लिया तो बहुत अच्छी बात है ना सालवर में अगर रखता तो 6 टक्का मिलता बट उनका भी यह है ना criteria कि इतना amount रखना पड़ेगा यह भी रहते हैं कि एक लाख रुपया रखो तो ही हम 6 टक्का देंगे नहीं तो आपको 3.5 ही टक्का देंगे यह भी होता है वो सारे बैंकों में तो एक लाख पे 6 टक्का कितना होता है वो भी calculate कर लो ठीक है एक लाख का 6 अजार मिल जाएगा है ना तो 6000 अगर वही एक लाख पे 20 सिक्किस टका मतलब 20 सिक्किस अजार तो क्या better है शेर्स लेके रखना या बैंक में रखना तो इसलिए मैं शेर लेता हो बैंक में भी रखो बट शेर्स भी अच्छे-अच्छे कमपनियों के चूस करो देखो चार मेने में मिल रहा है वो चीज जहां एक साल भी रुखने की जरूरत नहीं है फिर वही पैसा फिर से कई बैंक में लगा दो या यही बैंक फिर से नीचे आता है फिर तब ही एक बार लगा दो क्योंकि ये अभी हाई से अभी भी भी बहुत अभी भी बाई कर सकते हैं क्योंकि देखो ये बीच ओब बीच है अभी भी बाई करके चल सकते हैं कोई इसमें खराबी नहीं है और में नीचे जाएगा फिर में इसमें और इंट्री कर सकता हो ले सकता हो प्र लॉंग टर्म के लिए तो मुझे ये बैंक बहुत अच्छा लगता है जिसको लेना है बिंदास ले सकते हैं मेरा हमेशा से अच्छी बैंकों के लिए यह रिकमेंट रहेगा और मैं financially और fundamentally share को चेक करता हूं तभी उसमें इन्वेस्ट करता हूं ठीक है तो मेरा रिकमेंट है और मैं खुद भी इसमें इन्वेस्ट करके चल सकता हूं ठीक है और यह आपका परसनल है कि आपको मेरा सुनना है नहीं सुनना है क्योंकि मैं कोई से भी रेजिस्टर यह नहीं हूं मेरा परसनल व्यू है कि मुझे यह बैंक अच्छी लगती है ठीक है तो उसी सबसे आप चल सकते कि आपको लेना है या नहीं लेना है या आपको और इस पर स्टड़ी करना है तो स्टड़ी करो और फिर इन्वेस्ट करो कोई किसी का सुनके डायरेक इन्वेस्ट करना ज़रूरी नहीं है खाली मेरा पास परफॉर्मंस देख लो मेरे इस पर वीडियो आते रहते प्रॉफिट अबिलिटी पर ठीक है मैं इसमें प्रॉफिट बुक किया उसमें प्रॉफिट बुक किया या और उसके बारे में कंपनी के बारे में भी बताता हू तो वह भी वीडियो देख कमा लेता है ठीक है तो यह था बंदन बैंक के बारे में मेरा रिव्यू ठीक है एनलाइसिस तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा इन्फोर्मेशन अच्छा लगा हर इन्फोर्मेशन सच है सब आपके आखों के सामने है और कोई जूट कोई फेकम फाकी नहीं है कि कोई फेक रहा है कुछ भी बता रहा है और यह कर रहा है और मैं कोद इसमें इन्वेस्ट करता हूँ और मेरा ही इन्वेस्टमेंट के बाद उसको मुझे क्या return मिला वो मैं आपसे share करता हूँ ठीक है आपको मेरी information अच्छी लगती है जरूर subscribe करो subscribe में कोई घाटा नहीं जाता है like करो like करने से ये share और थोड़ा फैलेगा ठीक है ये वीडियो और थोड़ा लोगों में YouTube बेजेगा ठीक है और आप भी कुछ share करो दोस् सारा पैसा पड़ा है ऐसा नहीं कियार में खुदी अकेला कमा लूंगा अकेले कोई चाहिए share market में बहुत सारा पैसा है कोई आपका जेप से नहीं जाने वाला है आपको जो इन्वेस्ट करोगे सामने वाला भी जो इन्वेस्ट करेगा उस पर उसको पैसा मिलेगा कोई 100 ल चैनल को सब्सक्राइब करो शेर को खरीच सकते हो ठीक है चैनल अच्छा लगे लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो थेंक्यू बाइबाइ